Hello friends, welcome to StudyBuzz. So finally आपका CMAT का एग्जाम कल होने वाला है। आप में से बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो हमारे यूट्यूब वीडियोस के थ्रू प्रिपरेशन कर रहे थे। काफी सारे एनरोल्ड बच्चे हैं, चाहे वो लाइव क्लासेस के हो, पेन ड्राइव के हो, सीमैट क्रैश कोर्स के हो, एंड आप में से बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो अभी काफी कॉन्फिडेंट फील कर रहे हैं क्योंकि प्रिपरेशन काफी सॉलिड रही है। कुछ बच्चे थोड़ा सा नर्वस है, कुछ बच्चों को लग रहा है जो नया सेक्शन है इनोवेशन का उसको कैसे अटेम्प्ट करें। तो इस वीडियो में मैं आपको एक कंप्लीट एग्जाम की स्ट्रेटजी बताने वाला हूं, किस तरह से पेपर अटेम्प्ट करना है, टॉपर्स ने पेपर कैसे अटेम्प्ट किया था जिससे वो भाई 99.99 परसेंटाइल स्कोर कर पाए, आपका टारगेट स्कोर क्या होना चाहिए, एंड कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स जो आपके एग्जाम के स्कोर को मैक्सिमाइज करने में हेल्प करेंगे। So my name is Saurabh Kothari, let's start. तो हम सबको पता है हमारा एग्जाम पैटर्न हमारे सामने है भाई, आपके Quants और डीआई के 20 क्वेश्चन, एलआर के 20 क्वेश्चन, वर्बल के 20 क्वेश्चन, जनरल अवेयरनेस के 20 क्वेश्चन और इनोवेशन एंड एंटरप्रेन्योरशिप जो एक नया सेक्शन है जो इस साल से मैंडेटरी हुआ है उसके 20 क्वेश्चन। टोटल आपके सामने 100 क्वेश्चन होंगे। And the best part about this exam is कि आपके पास 3 आवर्स होंगे। नेगेटिव मार्किंग होती है, अगर आप सही आंसर करोगे तो प्लस फोर, गलत करोगे तो माइनस वन रहने वाला है। अब आपको ये समझना है कि भाई आपका टारगेट स्कोर क्या होना चाहिए। तो अगर मैं लास्ट ईयर्स के डेटा की बात करूं तो 99.99 परसेंटाइल आया था 340 मार्क्स पे, ठीक है, और 90 परसेंटाइल की अगर मैं बात करूं तो वो आया था 281 पे। 90 से ऊपर आपको टारगेट करना है ताकि आपको एक अच्छा कॉलेज मिल पाए। अगर आप जेबीएमएस वगैरह टारगेट कर रहे हो तो फिर भाई 99.99 आपके माइंड में होना चाहिए। अब मैं अगर बात करूं कि जो टॉपर रहे उन्होंने कैसा स्कोर किया, क्योंकि काफी सारे बच्चों को लगता है सर अगर हमारा जीके वीक है, अगर हमारा इनोवेशन वीक है तो हम स्कोर नहीं कर सकते, बट ऐसा नहीं है। आप यहाँ पे समझो जीत मुखर्जी जो हमारे यहाँ के टॉपर रहे हैं भाई 99.99 परसेंटाइल, इसका मैंने पूरा का पूरा इंटरव्यू भी चैनल पे डाला था, आपने शायद देखा होगा। तो यहाँ पे भाई इस बच्चे की क्या स्ट्रेटजी रही थी ये समझो। भाई ये बच्चा करंटली अभी जेबीआईएमएस में ही पढ़ाई कर रहा है और जब मैंने डिस्कशन किया तो पता चला कि भाई इसने कहा सर मेरा Quants और डीआई स्ट्रांग था। तो आपको भी कोई ऐसा एरिया होगा जो आपका स्ट्रांग एलिमेंट होगा तो उसको भाई आपको मैक्सिमाइज डेफिनेटली करना है। तो इस बच्चे ने भाई 100 आउट ऑफ 100 स्कोर करा था Quants एंड डीआई में, एलआर में 90 आउट ऑफ 100 स्कोर किया था, ठीक है, वर्बल में भी 90 आउट ऑफ 100 स्कोर किया था, और जीके जो भाई काफी सारे बच्चों को डर लगता है उसमें इसने भी बहुत अच्छा नहीं किया था, इसने भाई 60 स्कोर किया था आउट ऑफ 100, लेकिन भाई 60 भी बहुत हाई स्कोर है और इसीलिए भाई 340 आउट ऑफ 400 इसका बन गया था, 99.99 परसेंटाइल बन गई थी। तो ये मत सोचना कि यार जीके में अगर मुझे 20 में से सिर्फ 12 या 13 क्वेश्चन आते हैं तो मेरा तो कुछ हो ही नहीं सकता, क्योंकि जनरल अटेम्प्ट भी उतने ही रहते हैं। उस टाइम तक भाई जो नया सेक्शन था इनोवेशन और एंटरप्रेन्योरशिप वो नहीं होता था, लेकिन भाई इस साल वो है, तो आपको थोड़ी सी चीजें प्लान आउट करनी है। बट यहाँ पे आप स्कोर देख के समझ पा रहे हो कि अगर आपने अपने स्ट्रॉन्ग एरियाज पे मैक्सिमाइज कर लिया तो बाकी सेक्शन में अगर थोड़ा सा कम भी रह जाए तो भी आप अपने ड्रीम परसेंटाइल यहाँ पे अचीव कर पाओगे, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे आपकी एक स्ट्रेटजी बनाऊं तो मैंने कहा यार Quants, एलआर, वर्बल।
GK and innovation and entrepreneurship, ठीक है। सबके मेरे सामने कितने क्वेश्चन है, 20 क्वेश्चन मेरे सबके आने वाले हैं। अब भाई आपको इस एग्जाम में एक चीज बहुत बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से ध्यान रखनी है कि भाई यहाँ पे आपको बिल्कुल स्पीड की टेंशन नहीं लेनी है, क्योंकि यार थ्री आवर्स बहुत होते हैं। आप खुद ही देखो कौन से एग्जाम में आपको थ्री आवर्स मिले थे जो एक इजी लेवल का एग्जाम रहा हो। यहाँ पे भाई क्वेश्चन का लेवल भी इजी रहेगा, क्वेश्चन में इतने ज्यादा डिफिकल्टी भी नहीं होगी। और भाई दो सेक्शन तो ऐसे हैं जीके का एंड इनोवेशन एंटरप्रेन्योरशिप का, जिसके क्वेश्चन तो आप बहुत जल्दी कर दोगे, या तो आपको आंसर आता है या नहीं आता। तो आपको मेक श्योर करना है इस पूरे एग्जाम में आप एक्यूरेसी पे बहुत ज्यादा फोकस रखो, ठीक है। तो आपको इस एग्जाम को कैसे करना है, इसकी दो स्ट्रेटजी है। या तो आप जीके और इनोवेशन से स्टार्ट कर लो एंड बाकी सेक्शन पे बाद में टाइम दे दो। बहुत बार ऐसा भी होता है कि यार हम जीके इनोवेशन पे पहले अगर टाइम दे दे तो थोड़ा सा नर्वस हो जाते हैं, क्योंकि अगर वहां पे क्वेश्चन ना हो पाए तो पूरा सेक्शन खराब हो जाता है। इस पेपर में कोई सेक्शन कट ऑफ नहीं होती है, तो आपको भाई अपना ओवरऑल स्कोर मैक्सिमाइज करना है। तो कोई भी सेक्शनल कट ऑफ नहीं रहती है, सेक्शनल कट ऑफ नहीं है, तो आपको भाई ये मेक श्योर करना है कि जो आपको ओवरऑल स्कोर आ रहा है उसके मैक्सिमाइज करने की जो स्ट्रेटजी है उसको आप फॉलो करो। तो अगर मान लो आपका स्ट्रॉन्ग एरिया एलआर है या Quants है या वर्बल है, उस पर्टिकुलर टॉपिक से आप स्टार्ट कर सकते हो। मान लो आपका एलआर स्ट्रॉन्ग एरिया, तो इसके भाई आप सबसे पहले सारे क्वेश्चन कर लो, 18 से 20 क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लो। आप उसके बाद जा सकते हो अपने सेकंड बेस्ट सेक्शन पे, जो लेट्स से आपका Quants है, Quants के क्वेश्चन जल्दी से जल्दी करो जितने हो जाएं। आप यहाँ पे 18 19 के आसपास अटेम्प्ट करो अगर आपका स्ट्रॉन्ग एरिया है। अगर आपको लगता है उसके बाद मुझे वर्बल पे जाना है, लेकिन वर्बल मेरा थोड़ा सा मॉडरेट है, यहाँ पे 17 18 का टारगेट रखो। उसके बाद आप जीके और इनोवेशन एंटरप्रेन्योरशिप पे आओ, यहाँ पे आपको Current Affairs के क्वेश्चन भी मिलेंगे, यहाँ पे आपको Static GK के क्वेश्चन मिलेंगे, और उसके बाद इनोवेशन एंटरप्रेन्योरशिप में आपको entrepreneurship related, business related, startup related questions मिलेंगे। तो I hope आपने भाई सारी की सारी मेरी वीडियोस भी देख ली थी जो यूट्यूब पे डाली थी। भाई यूट्यूब पे मैंने एक सेवन आवर्स की Current Affairs की वीडियो डाली थी, उसके बाद टू आवर्स के Current Affairs की वीडियो आई थी जिसमें 2022 जनवरी फरवरी मार्च की Current Affairs थी। उसके बाद Static GK की एक सेवन आवर्स की वीडियो थी, और उसके बाद इनोवेशन एंटरप्रेन्योरशिप की अराउंड 1.5 आवर्स की वीडियोस थी जिसमें मैंने कॉन्सेप्ट्स, नोट्स सब कुछ आपको प्रोवाइड कर दिया था, एमसीक्यू क्वेश्चन करा दिया था। तो इतना करने के बाद आप काफी ज्यादा कॉन्फिडेंट हो जाओगे, क्योंकि मेजॉरिटी ऑफ द चीजें आपने यहाँ पे कवर कर ली होंगी। अब जब आप एग्जाम को अटेम्प्ट कर रहे हो तो ये चीज आपको देखनी है कि एक आपको ऑप्शंस यूज करने हैं। अगर मैं बात करूं Quants की, मैं बात करूं एलआर की, तो भाई यहाँ पे ऑप्शन बहुत ज्यादा आपको काम आने वाले हैं, क्योंकि बहुत बार आप वैल्यू पुट करोगे तो डायरेक्ट आंसर आ जाएगा, आपका टाइम भी सेव होगा और आपका भाई कॉन्फिडेंस भी गेन होगा, क्योंकि उन ऑप्शन में से ही आपका आंसर डिराइव हो रहा है। वर्बल में एक चीज हमेशा ध्यान रखना कि अपने ऑप्शंस को एलिमिनेट जरूर करना। ऐसा मत करना कि एक क्वेश्चन है डायरेक्ट एक आंसर टिक कर दिया, बाकी जो तीन ऑप्शन है उसको भी एक बार स्कैन कर लेना कि यार उनको एलिमिनेट कर पा रहे हो ना प्रॉपरली, क्योंकि वर्बल में कभी-कभी ट्रैप क्वेश्चंस आ जाते हैं, ठीक है। अब अगर मैं बात करूं जीके और इनोवेशन एंड एंटरप्रेन्योरशिप की, तो जीके में भी आप ऑप्शंस को बहुत ध्यान से पढ़ा करो। ऐसा मत देखा करो क्वेश्चन रीड करा फिर आपने छोड़ दिया क्वेश्चन। बहुत बार ऐसा होता है जब आप ऑप्शन पढ़ते हो ना आपको याद आता है ये वाली चीज मैंने इस वाली वीडियो में देखी थी, ये वर्ड मुझे सिमिलर सा लग रहा है, ये आंसर हो सकता है, तो उसको हम बोलते थे कैलकुलेटेड गेस, जो काफी ज्यादा हेल्पफुल आपका यहाँ पे हो सकता है। उसके बाद अगर मैं बात करूं इनोवेशन एंड एंटरप्रेन्योरशिप की, तो भाई ये सेक्शन में आप ध्यान रखना कि भाई जो आपने day to day business awareness की चीजें पढ़ी हैं, जो आपने मेरी वीडियो देखी है, वो सारी चीजें इंप्लीमेंट करो। कोई ऐसी टर्म दिख जाए जो आपने कभी नहीं सुनी तो ऑप्शंस रीड करो, हो सकता है आपने ऑप्शंस जरूर कहीं देखे हो। थोड़ी सी चीजों को रिलेट करो, क्या कोई ऐसा क्वेश्चन पूछा गया है जो रिसेंटली बहुत ज्यादा न्यूज में था, तो कौन सा ऑप्शन वहां से मैच हो रहा है। तो ये सारी चीजें आपको केयरफुली देखनी ही देखनी है, ठीक है। तो ये भाई इस तरह से आप पेपर को अटेम्प्ट करोगे। एंड एक चीज ध्यान रखना कि भाई यहाँ पे टाइम आपके पास काफी है, तो बिल्कुल पैनिक नहीं होना है, एक्यूरेसी पे जरूर काम करना है। एंड डेफिनेटली Quants एलआर इनमें तो आपकी एक्यूरेसी हाई होनी चाहिए, because ये आपके स्कोर को काफी ज्यादा इंक्रीज कर सकते हैं। और जहां तक बात है जीके और इनोवेशन एंटरप्रेन्योरशिप की, ये कहीं ना कहीं आपके लिए मेक और ब्रेक बन सकते हैं अगर आप यहाँ पे थोड़ा सा दिमाग को एक्टिव रखो, क्योंकि ये दोनों सेक्शन हर बच्चे के लिए नए हैं यार। यहाँ पे जो क्वेश्चंस आएंगे वो पहली बार बच्चे देख रहे होंगे, उस टाइप के क्वेश्चन उन्होंने पहले नहीं देखे होंगे। हो सकता है कुछ करंट अफेयर के क्वेश्चन देखे हो तो इनोवेशन नया लगेगा, Static GK नया लगेगा। तो अगर वो डिफिकल्ट लग रहे हैं क्वेश्चन तो वो सबके लिए डिफिकल्ट है, ऐसा नहीं है कि सारे क्वेश्चन आपको करने ही है, ठीक है। मेक श्योर करना कि अपने अटेम्प्ट्स को मैक्सिमाइज करो। जब आप पूरा पेपर सॉल्व कर लो और लास्ट का जो टाइम बचे उस टाइम को भी यूटिलाइज करो, जो रिमेनिंग क्वेश्चन है उनको गो थ्रू करो एंड उसके बाद आप पूरे पेपर को और अच्छे से कर सकते हो। अगर मैं पूरे पेपर की एक स्ट्रेटजी बनाऊं तो भाई एक स्ट्रेटजी हम फॉलो कर सकते हैं, ABC strategy, जिसमें आपका टाइम भी बहुत सेव होगा और आपकी एक्यूरेसी बेटर हो जाएगी। ए मतलब अभी करो, मतलब कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो आप इमीडिएटली कर सकते हो, क्वेश्चन को रीड करते ही सॉल्व कर सकते हो। मान लो कोई Quant का ऐसा क्वेश्चन है जो आपको आता तो है बट आपको लग रहा है इसमें टाइम लग सकता है जिससे मेरा पेपर ना छूट जाए, तो वो आप बी कैटेगरी में रखो, बाद में करो, ठीक है। और कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो आपको बिल्कुल ही नहीं आते, आपको समझ ही नहीं आ रहा क्या करना है, उसको मैं भाई छोड़ दो, ठीक है। तो इसका क्या मीनिंग हुआ, जब आप पेपर को सॉल्व कर रहे हो, मान लो आपने Quant से स्टार्ट किया, एलआर से स्टार्ट किया, तो सबसे पहले वो क्वेश्चन करो जो इमीडिएटली आप कर पा रहे हो, विद इन वन मिनट कर पा रहे हो, वन पॉइंट फाइव मिनट में कर पा रहे हो। उसके बाद जब आपने पूरा पेपर सॉल्व कर लिया तो आप क्वेश्चन नंबर फिर से आप वो वाले क्वेश्चन पर जो आपने रिव्यू करे हैं बाद में करो वाले, और उन क्वेश्चन को सॉल्व करो जो आपने रिव्यू के लिए मार्क करे हुए हैं। अब क्या होगा, यहाँ पे वो सारे क्वेश्चन आपको दिख जाएंगे जो आपको आते हैं, तो इनको सॉल्व कर लो। उसके बाद जब आपके पास टाइम बचे, जब थर्ड राउंड आए, उसमें आप वो वाले क्वेश्चन देखो जो छोड़ दो वाली कैटेगरी में है कि यार एक बार देख रहे तो क्या ऑप्शन से कुछ कनेक्ट हो रहा है, क्या कुछ कैलकुलेटेड रिस्क लेना है, क्या मैं कुछ गेस वर्क कर सकता हूं, एंड उसके अकॉर्डिंग पेपर को अटेम्प्ट आप कर सकते हो। तो इस स्ट्रेटजी को फॉलो करने में आपको रियलाइज होगा कि आपके अटेम्प्ट भी ज्यादा हो गए हैं और जो क्वेश्चन आपको आते थे वो आपने बहुत सही से एक्यूरेसी के साथ अटेम्प्ट भी कर लिए हैं, ठीक है। अब कुछ अगर मैं Final tips दूं तो सबसे पहला tip, you have enough time. Time बहुत है इस एग्जाम में, पेपर का लेवल भी इजी रहने वाला है और टाइम भी आपका थ्री आवर्स है, तो आराम से पेशेंस के साथ पेपर करना है, बिल्कुल भी पैनिक नहीं करना है, तो do not panic at all. दूसरा, जो भी आपका सेंटर है वहां पे हाफ आवर पहले पहुंच जाओ ताकि जो नर्वसनेस है वो सारी ईज डाउन हो जाए। आसपास के लोगों से बात करो तो थोड़ा सा क्या होता है, वो जो एकदम से रश वाली फीलिंग होती है वो कंट्रोल में आ जाती है एंड सारी चीजें नॉर्मलाइज होती चली जाती है। थर्ड, एडमिट कार्ड और आईडी प्रूफ एंड जो भी आपके इंस्ट्रक्शन में चीजें लिखी हुई हैं वो सारी की सारी चीजों की एक किट बना के रख लो अभी से। सुबह सुबह ऐसा नहीं होना चाहिए मेरा एडमिट कार्ड रह गया, मेरा आईडी प्रूफ रह गया। आप भाई वो किट अभी रख लो ताकि सारी चीजें सिस्टमैटिक तरीके से एक जगह पे हो। अगर एग्जाम बाई चांस आपको डिफिकल्ट लग रहा है तो बिल्कुल होपलेस नहीं होना है, क्योंकि अगर आपके लिए डिफिकल्ट है तो सबके लिए वो एग्जाम डिफिकल्ट होने वाला है। Then fifth option, use options wherever possible. भाई ऑप्शंस का बहुत ज्यादा यूज करना है आपको, Quants में, एलआर में, वर्बल में, एलिमिनेशन में, जीके एंड इनोवेशन वाले टॉपिक में। यहाँ पे ऑप्शंस काम आएंगे आपको, वो आंसर फिल्टर करने में हेल्प करने वाला है। तो थोड़ा सा प्रेजेंस ऑफ माइंड रखना है, थोड़ा सा एक्टिव रहना है। Don't get trap, trap नहीं होना बिल्कुल भी। कोई ऐसा क्वेश्चन आपको Quants का दिख जाए, एलआर का दिख जाए, जिसमें भाई फाइव सेवन मिनट चले जाएं, तो भाई वो कोई सेंस नहीं है। तो कोई भी ऐसा ट्रैप वाला क्वेश्चन दिखता है उसे बी कैटेगरी में डालो, बाद में करो वाली कैटेगरी में डालो। स्टार्टिंग में उन क्वेश्चन के साथ अपने आप को मत स्टक करो ताकि भाई आपका कोई भी क्वेश्चन एंड में ना रह जाए। उसके बाद जीके एंड इनोवेशन और एंटरप्रेन्योरशिप टोटल 40 क्वेश्चंस आने वाले हैं, तो एक अच्छी वेटेज है, लेकिन आप इसको कर लोगे। आपने ऑलरेडी बहुत मेहनत करी है, आपने प्रिपरेशन करी है, आपने वीडियोस देखी है, आपने नोट्स देखे हैं। मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक भी दे दी, एक बार गो थ्रू करना है तो एक बार चेकआउट कर लो सारी की सारी वो वीडियोस, एंड आपका ये सेक्शन भी काफी अच्छे से हैंडल हो जाएगा। बाकी सेक्शन आपने सिस्टमैटिक तरीके से काफी टाइम से प्रिपरेशन कर ही रहे हो, ठीक है। And all the very very best. आपने भाई बहुत मेहनत करी है, एक one of the major exam है जिसके ऊपर आपके काफी सारे कॉलेजेस डिपेंडेंट है। मुझे पता है स्टेक्स हाई है, बट यार हमें एग्जाम को करना है और हम इस एग्जाम को क्रैक करके आएंगे। इस पॉजिटिव माइंडसेट के साथ हम एग्जाम सेंटर पे जाएंगे। अभी तक आपने जो भी प्रिपरेशन की है, ये मत सोचना मेरे ये टॉपिक रह गया, मेरा ये वीडियो रह गया, मैं मॉक नहीं दे पाया। अब आपने जितना कर लिया that is more than enough. अब आपको बस एग्जाम सेंटर पे जाना है, अपना best to the ability perform करना है, and I wish you all the very best कि आपका एग्जाम काफी अच्छे से हो। Thank you so much. Exam के बाद जो भी भाई एक्सपेक्टेड कट ऑफ रह सकती है, क्या डिफिकल्टी लेवल रहा, उसकी मैं वीडियो बना दूंगा, तो चैनल पे कनेक्टेड रहो। एंड I hope आपको काफी सारा कंटेंट रिवीजन प्रॉपर तरीके से हो गया होगा। हर एक सब्जेक्ट की रिवीजन वीडियोस मैंने आपको यूट्यूब पे दे दी थी, Quants की, वर्बल की, एलआर की, जनरल नॉलेज की, Current Affairs की, Static GK की, एंटरप्रेन्योरशिप की। तो मैं एज्यूम कर रहा हूं कि आपने वो सारी चीजें कर ली है ताकि फुल फ्लेजेड आपका एक रिवीजन भी हो जाए। So all the very best again, thank you so much and take care.